नमस्कार, संसद इस हफ्ते में आपका स्वागत है। मैं हूँ टीना झा। संसद इस हफ्ते में हम बात करेंगे संसद के मॉनसून सत्र के सत्रावसान की। साथ ही जानेंगे कि मॉनसून सत्र के दौरान पारित हुए किन किन विधेयकों को राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई है। इसके अलावा बात होगी संसद की विभाग संबंधी स्थायी समितियों के पुनर्गठन की। तो आइए शुरुआत करते हैं संसद इस हफ्ते की। संसद की विभाग संबंधी स्थायी समितियों का 2020-21 के लिए पुनर्गठन हो गया है। नई समितियां 13 सितंबर से प्रभावी मानी जाएंगी। संसद के दोनों सदनों में विभाग संबंधी स्थायी समितियों की संख्या 24 है, जिसमें से 8 समितियां राज्यसभा के अधीन हैं। सभापति राज्यसभा ने इन आठों समितियों के अध्यक्षों के साथ सभी समितियों में राज्यसभा के चुनिंदा 10-10 सदस्यों को मनोनीत किया है। तो वहीं लोकसभा अध्यक्ष ने 16 समितियों के अध्यक्षों के साथ हर समिति में लोकसभा से 21-21 सदस्यों को मनोनीत किया है।
राज्यसभा के तहत वाणिज्य संबंधी स्थायी समिति का अध्यक्ष विजय साई रेड्डी को बनाया गया है, जबकि स्वास्थ्य और परिवार कल्याण संबंधी स्थायी समिति का अध्यक्ष प्रोफेसर रामगोपाल यादव, गृह कार्य संबंधी समिति का अध्यक्ष आनंद शर्मा, मानव संसाधन विकास संबंधी स्थायी समिति का अध्यक्ष डॉक्टर विनय पी सहस्त्रबुद्धे, उद्योग संबंधी समिति का अध्यक्ष डॉक्टर के केशव राव, विज्ञान प्रौद्योगिकी, पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन संबंधी स्थायी समिति का अध्यक्ष जयराम रमेश को बनाया गया है। कार्मिक लोक शिकायत और विधि तथा न्याय संबंधी समिति का अध्यक्ष भूपेंद्र यादव और परिवहन, पर्यटन और संस्कृति संबंधी समिति का अध्यक्ष टीजी वेंकटेश को बनाया गया है। वाणिज्य संबंधी स्थायी समिति में राज्यसभा से प्रियंका चतुर्वेदी, रूपा गांगुली, सुशील कुमार गुप्ता, मल्लिकार्जुन खड़गे, जुगल सिंह माथुर जी लोखंडवाला, ओम प्रकाश माथुर, मौसम नूर, दीपक प्रकाश और वायलार रवि को सदस्य बनाया गया है। वहीं प्रोफेसर रामगोपाल यादव की अध्यक्षता वाली स्वास्थ्य और परिवार कल्याण संबंधी स्थायी समिति में राज्यसभा से A K Antony, Indubala Goswami, doctor L Hanumanthaiah, Suresh Prabhu, doctor Shantanu Sen, Vashisht Narayan Singh, K Somprakash, doctor Subramanian Swamy और संपतिया उइके शामिल हैं। आनंद शर्मा की अध्यक्षता वाली गृह कार्य संबंधी समिति में S R Bala Subramaniam, P Bhattacharya, doctor Anil Jain, Satish Chandra Mishra, Neeraj Shekhar, Ramchandra Prasad Singh, Rakesh Sinha, Dinesh Trivedi और भूपेंद्र यादव शामिल हैं।
डॉक्टर विनय पी सहस्रबुद्धे की अध्यक्षता वाली मानव संसाधन विकास संबंधी स्थायी समिति में राज्यसभा से अर्पिता घोष, भुवनेश्वर कालिता, विशंबर प्रसाद निषाद, डॉक्टर सस्मिता पात्रा, ज्योतिरादित्य एम सिंधिया, गोपाल नारायण सिंह, अखिलेश प्रसाद सिंह, डॉक्टर एम थम्बीदुरई और जी के वासन शामिल हैं। डॉक्टर के केशव राव की अध्यक्षता वाली उद्योग संबंधी स्थायी समिति में वीरेंद्र प्रसाद वैश्य, शुभाशीष चक्रवर्ती, श्वेत मलिक, जोस के मणि, रानी नाराह, सुभाष चंद्र बोस पिल्लई, केसी राममूर्ति, संजय सेठ और डॉक्टर अमी याग्निक शामिल हैं। भूपेंद्र यादव की अध्यक्षता वाली कार्मिक लोक शिकायत और विधि न्याय संबंधी स्थायी समिति में अभय भारद्वाज, राजेंद्र गहलोत, नरेश गुजराल, दीपेंद्र सिंह हुड्डा, सुखेंदु शेखर रॉय, के आर सुरेश रेड्डी, शिव प्रताप शुक्ला, विवेक के तनखा और पी विल्सन शामिल हैं। जयराम रमेश की अध्यक्षता वाली विज्ञान प्रौद्योगिकी, पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन संबंधी स्थायी समिति में अनिल बलूनी, आर एस भारती, वंदना चौहान, हिशेल लाचुंगपा, परिमल नथवानी, भास्कर राव निकांती, अश्विनी वैष्णव, रवि प्रकाश वर्मा और विनोय विस्कम शामिल हैं। टीजी वेंकटेश की अध्यक्षता वाली परिवहन, पर्यटन और संस्कृति संबंधी स्थायी समिति में प्रसन्नाचार्य, राज बब्बर, संभाजी छत्रपति, डॉक्टर सोनल मानसिंह, डेरेक ओब्रायन, तिरुचि शिवा, धर्मपुरी श्रीनिवास, विनय दीनू तेंदुलकर और केसी वेणुगोपाल शामिल हैं। विभाग संबंधी 24 स्थायी समितियों में से 16 के अध्यक्ष लोकसभा से चुने जाते हैं। आइए अब जानते हैं लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नामित 16 समितियां और इनके अध्यक्ष के बारे में। इनमें कृषि संबंधी समिति का अध्यक्ष पीसी गदी गौंदर को नियुक्त किया गया है, जबकि सूचना प्रौद्योगिकी संबंधी समिति का अध्यक्ष डॉक्टर शशि थरूर को नियुक्त किया गया है। इसके साथ ही रक्षा संबंधी समिति का अध्यक्ष जोएल ओराम को नियुक्त किया गया है। वहीं ऊर्जा संबंधी समिति का अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह को नियुक्त किया गया है। इसके अलावा विदेश मामलों संबंधी समिति का अध्यक्ष पीपी चौधरी को और वित्त संबंधी समिति का अध्यक्ष जयंत सिन्हा को बनाया गया है। विभाग संबंधी स्थायी समितियां सरकार के सभी विभागों और मंत्रालयों के कामकाज पर निगाह रखती हैं। संसद की भले ही साल भर में सत्तर के आसपास बैठकें होती हों, लेकिन संसदीय समितियों की साल भर में 400 से अधिक बैठकें होती हैं। सभापति राज्यसभा ने बीते सत्रों में समितियों को और प्रभावी बनाने के लिए कई पहल की है। इन समितियों के अलावा लोकसभा में BJP सांसद किरीट प्रेमजी भाई सोलंकी की अध्यक्षता में राज्यसभा सदस्य प्रदीप टांटा, शमशेर सिंह दुलो और एल हनुमंतैया को अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के कल्याण संबंधी संसदीय समिति का अध्यक्ष चुना गया है। समिति केंद्र सरकार द्वारा अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों को सेवाओं और पदों में उनके प्रतिनिधित्व के तहत सुरक्षित करने के लिए किए गए उपायों की जांच करती है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
मॉनसून सत्र में संसद से पारित किसानों के मजबूती और कृषि सुधार से जुड़े तीन ऐतिहासिक विधेयकों के अलावा कई अन्य महत्वपूर्ण विधेयक राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद अब कानून बन गए हैं। कृषि सुधार से जुड़े तीनों विधेयकों ने कानून बनने के बाद 5 जून को जारी अध्यादेश की जगह ले ली। इसके साथ ही राष्ट्रपति ने जम्मू कश्मीर राजभाषा विधेयक 2020 और महामारी रोग संशोधन विधेयक 2020 को भी अपनी मंजूरी दे दी। मॉनसून सत्र के दौरान संसद से पारित किसानों के सशक्तिकरण और कृषि सुधार से जुड़े तीन ऐतिहासिक विधेयकों को राष्ट्रपति ने मंजूरी दे दी। इसके साथ ही ये तीनों विधेयक कानून बन गए हैं और 5 जून को जारी अध्यादेश की जगह ले ली है। ये कानून किसानों को मुक्त व्यापार में मदद करने और उपज का बेहतर दाम दिलाने से संबंधित है। इन कानूनों का मकसद देश की कृषि व्यवस्था में बदलाव लाना और किसानों की आय बढ़ाना है। कृषि सुधार और किसानों के हित से जुड़े कानून बने तीनों विधेयकों की बात करें तो इनमें कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण विधेयक 2020, कृषक सशक्तिकरण और संरक्षण कीमत आश्वासन और कृषि सेवा पर करार विधेयक 2020 और आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक 2020 शामिल है। कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण कानून 2020 के प्रावधान किसानों को अपनी उपज कहीं भी बेचने और खरीदने की अनुमति देते हैं। इसके प्रावधान राज्यों के एपीएमसी अधिनियम के प्रावधानों के होते हुए भी लागू रहेंगे। इसके जरिए किसानों को राज्य के अंदर और बाहर भी अपनी उपज बेचने का अधिकार मिलेगा। कानून में यह भी प्रावधान रखा गया है कि कोई भी व्यापार करने पर राज्य सरकार किसानों, व्यापारियों और इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म से कोई बाजार फीस, सेस या प्रभार नहीं वसूलेगी। वहीं कृषक सशक्तिकरण और संरक्षण कीमत आश्वासन और कृषि सेवा पर करार कानून कृषि उत्पादों की बिक्री और खरीद के संबंध में किसानों को संरक्षण देने और उनके सशक्तिकरण के लिए खाका प्रदान करता है। इसमें किसी भी उपज के लिए बुआई से पहले समझौता करने के प्रावधान हैं। किसानों को कृषि उपज के मूल्य का आश्वासन मिल सकेगा। साथ ही फसल खराब होने पर उसके नुकसान की भरपाई किसानों को नहीं बल्कि समझौता करने वाले पक्ष या कंपनियों को करनी होगी। इसमें करार करने वाली कंपनी को प्राकृतिक आपदा या महामारी की वजह से दाम में कमी होने पर भी न्यूनतम गारंटी मूल्य देना होगा। आवश्यक वस्तु संशोधन कानून कृषि क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा को बढ़ाने और किसानों की आय में वृद्धि करने के मकसद से लाया गया है। इसके तहत केंद्र सरकार युद्ध और अकाल की असाधारण स्थिति में ही खाद्य आपूर्ति श्रृंखला को विनियमित कर सकती है।
नए कानूनों का उद्देश्य किसानों को अतिरिक्त आय उपलब्ध कराने के लिए कृषि उपज विपणन समिति एपीएमसी मंडी के अतिरिक्त अपनी उपज बेचने का विकल्प देना है। ये मौजूदा न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी पर खरीद प्रणाली के अतिरिक्त होगा। इससे किसानों की आय में स्थिरता आएगी। इन कानूनों से ऐसा माहौल तैयार होगा जिसमें किसान और व्यापारी को अपनी कृषि उपज खरीदने और बेचने की आज़ादी होगी। इससे किसानों को अधिक विकल्प उपलब्ध होंगे और उनकी बाजार लागत घटेगी। इन प्रावधानों से किसानों को अपनी उपज के बेहतर दाम मिल सकेंगे। कृषि सुधार से जुड़े विधेयकों के साथ ही राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने मॉनसून सत्र के दौरान संसद में पारित जम्मू कश्मीर राजभाषा विधेयक 2020 को भी मंजूरी दे दी। इसके मुताबिक कश्मीरी, डोगरी, हिंदी, अंग्रेजी और उर्दू केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की आधिकारिक भाषाएँ होंगी। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की मंजूरी के बाद इस नए कानून को अधिसूचित कर दिया गया है। मॉनसून सत्र के दौरान संसद के दोनों सदनों ने जम्मू कश्मीर राजभाषा विधेयक 2020 को पारित किया था। इन विधेयकों के अलावा राष्ट्रपति ने महामारी रोग संशोधन विधेयक 2020 को भी अपनी मंजूरी दे दी। इसके साथ ही यह विधेयक भी कानून बन गया। इसके तहत अब स्वास्थ्य कर्मियों पर हमला गैर जमानती अपराध होगा। इस कानून में साफ कर दिया गया है कि अब स्वास्थ्य कर्मियों पर हमले को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। Bureau report, Rajya Sabha TV. संसद के मॉनसून सत्र का सत्रावसान हो गया है। पहले बात करते हैं राज्यसभा की। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने सत्रावसान के लिए 30 सितंबर को आदेश जारी कर दिया। इसके साथ ही राज्यसभा के दो सौ बावनवें सत्र का सत्रावसान हो गया। संविधान के अनुच्छेद 85 में यह व्यवस्था है कि राष्ट्रपति ही संसद के सत्र को बुलाते हैं और सत्रावसान करने का अधिकार भी उन्हीं के पास है।
Of 3 hours and 26 minutes.
Rajya Sabha के दो सौ सत्र की शुरुआत 14 सितंबर से हुई थी।
I am happy to inform you that the new normal of high productivity witnessed during the last three sessions has continued during this session as well.
ये सत्र 23 सितंबर तक लगातार 10 दिनों तक चला। 23 सितंबर को सभापति M Venkaiah Naidu ने राज्यसभा के दो सौ सत्र को अनिश्चित काल के लिए स्थगित करने की घोषणा की।
As a result, the overall productivity of the last four sessions comes to a praiseworthy 96.3.
इसके बाद राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 30 सितंबर को सत्रावसान का आदेश जारी किया। पहले सदन की बैठक 14 सितंबर से 1 अक्टूबर तक होनी थी, लेकिन कोविड 19 महामारी के मद्देनजर 23 सितंबर तक बैठक अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी गई थी।
The best during the last five years. 22 hours 3 minutes time has been spent on discussing government legislative proposals during these 10 sittings.
कामकाज के लिहाज से राज्यसभा का दो सौ सत्र बेहतरीन रहा था।
Socio-economic consequences. This session has been unique in several me in this regard.
राज्यसभा के पिछले तीन सत्रों की तरह दो सौ सत्र में भी उच्च उत्पादकता बरकरार रही।
I am very happy about it. I would like to put on record my appreciation of the efforts made by भाषा के अभाव में सामाजिक
इस सत्र की 10 बैठकों में राज्यसभा से कुल 25 विधेयक पारित हुए। 23 सितंबर को सत्र को अनिश्चित काल के लिए स्थगित करते हुए सभापति M Venkaiah Naidu ने कहा था कि इस सत्र में 18 बैठकें होनी थीं, लेकिन कोरोना चुनौती को देखते हुए इसे 8 बैठक पहले ही समाप्त करना पड़ रहा है।
It was preceded by several rounds of extensive discussions between me only 28% time spent on government bills over the years since 1952 when the House came into being. This August House has resolved that all members Eight sittings ahead of the 18 sittings as the COVID pandemic continues.
To challenge the humankind across the globe even after nine months of its uh, outbreak. We have had 10 sittings during this session, during when this August House had to function from six different locations, including the chambers of both the houses of Parliament and four galleries of this house, the first of its kind in the history of Rajya Sabha.
कामकाज और कोरोना की चुनौतियों को देखते हुए दो सौ बावनवां सत्र ऐतिहासिक रहा था। इस सत्र में कुल 18 बैठकें होनी थीं, लेकिन सिर्फ 10 बैठकें ही संभव हो पाईं। लेकिन इन 10 बैठकों के दौरान 25 विधेयक पारित किए गए और 6 विधेयक पेश किए गए। विधेयकों पर चर्चा में एक सौ अंठानवे सदस्यों ने हिस्सा लिया। इन विधेयकों पर कुल 22 घंटे 3 मिनट चर्चा हुई। सदन के कुल कार्यात्मक समय के सत्तावन फीसदी समय में सिर्फ विधेयकों पर ही चर्चा हुई, जो रिकॉर्ड है। इस सत्र की उत्पादकता सौ दशमलव चार सात फीसदी रही। वास्तविक कार्यात्मक समय 38 घंटे और 41 मिनट रहा, जबकि निर्धारित समय 38 घंटे और 30 मिनट था। वहीं अवरोध की वजह से 3 घंटे 15 मिनट का नुकसान हुआ। सभापति M Venkaiah Naidu ने उपसभापति हरिवंश को लेकर विपक्षी दलों के अविश्वास प्रस्ताव का जिक्र करते हुए कहा था कि ऐसा प्रस्ताव सदन के इतिहास में पहली बार आया था, जिसे खारिज कर दिया गया।
It was preceded by several rounds of extensive discussions between me, only 28% time spent on government bills over the years since 1952 when the House came into being. This August House has resolved that all members will uphold the dignity of the House.
सभापति ने इस घटनाक्रम पर चिंता जाहिर की थी।
In the House surrounding this unprecedented move have been deeply painful for all those who hold the stature and dignity of this August House dearer to their hearts. I don't want to go into the details of those unpleasant turn of events. All that I like to do is appeal to all of you and all of the other members who are not here from the depth of my heart to kindly ensure that such unseemly behavior is not repeated in future.
दो सौ बावनवें सत्र के दौरान सरकार की ओर से एक हजार पाँच सौ सड़सठ अतारांकित प्रश्नों के लिखित जवाब दिए गए। शून्यकाल के दौरान बानवे जनहित से जुड़े मुद्दे उठाए गए। वहीं छियासठ विशेष उल्लेख के जरिए भी जनहित से जुड़े मुद्दों पर सदन का ध्यान खींचा गया। इन पर चार घंटे और पंद्रह मिनट का समय लगा, जो सदन के कुल कार्यात्मक समय का दस दशमलव नौ नौ फीसदी है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन महामारी और लद्दाख सीमा पर उत्पन्न स्थिति को लेकर भी सदन में चर्चा हुई। इस सत्र को मिलाकर राज्यसभा के पिछले चार सत्रों में छियानवे फीसदी से ज्यादा उत्पादकता रही। पिछले पाँच सालों में लगातार चार सत्रों में ये सबसे ज्यादा उत्पादकता है।
This August House has resolved that all members will uphold the dignity of the House. The, to protest is the right of Opposition. Any member for that matter. But the question is, how should it be done? The floor of this august house is the most effective platform for contestation of ideas. But if boycott is done for a longer period, it amounts for, to leaving the very platform that enables you to effectively convey your ideas and contesting those of others. I request all members to keep this in mind.
Rajya Sabha के दो सौ बावनवें सत्र के पहले ही दिन यानी 14 सितंबर को उपसभापति का चुनाव हुआ।
During the last five years, 22 hours, 3 minutes time has been spent on discussing government legislative proposals during these 10 sittings.
NDA उम्मीदवार और जेडीयू सांसद हरिवंश लगातार दूसरी बार उपसभापति के लिए निर्वाचित हुए।
Socio economic consequences.
उन्होंने विपक्ष के उम्मीदवार और आरजेडी सांसद मनोज झा को हराया।
This session has been unique in several.
उन्नीस सौ बावन में राज्यसभा के अस्तित्व में आने के बाद से अब तक हुए कुल दो सौ बावन सत्रों में ये तीसरा सबसे छोटा सत्र रहा। साथ ही अब तक उनहत्तर मॉनसून सत्रों में ये दूसरा सबसे छोटा सत्र था।
It was preceded by several rounds of extensive discussions between me, only 28% time spent on government bills over the years since 1952, when the House came into being.
इससे पहले उन्नीस सौ उन्यासी में हुए 110वें सत्र और अक्टूबर 1999 में हुए एक सौ सत्तासीवें मॉनसून सत्र में सिर्फ छह बैठकें ही हो पाई थीं।
Forthcoming festivals of Dasara, Vijayadashmi, Deepavali.
Bureau report, Rajya Sabha TV.
और अब बात लोकसभा की। 17वीं लोकसभा के चौथे सत्र का भी सत्रावसान हो गया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इसके लिए 30 सितंबर को आदेश जारी कर दिया था।
सत्रहवीं लोकसभा का चौथा सत्र 14 सितंबर से शुरू हुआ और 23 सितंबर तक लगातार 10 दिनों तक चला। 23 सितंबर को लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने लोकसभा के इस मॉनसून सत्र को अनिश्चित काल के लिए स्थगित करने की घोषणा की थी। उसके बाद 30 सितंबर को राष्ट्रपति ने इस सत्र का अवसान करने का आदेश जारी किया। सत्रहवीं लोकसभा का चौथा सत्र कई मायनों में ऐतिहासिक रहा था। संसद के मॉनसून सत्र के दौरान लोकसभा में रिकॉर्ड कामकाज हुआ। वैश्विक महामारी के दौरान भी लोकसभा के इस सत्र की उत्पादकता एक सौ सड़सठ प्रतिशत रही। सत्र को अनिश्चित काल के लिए स्थगित करने से पहले लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने सदन के सुचारू संचालन में सक्रिय सहयोग और सकारात्मक भागीदारी के लिए सदस्यों की सराहना की थी। लोकसभा अध्यक्ष ने कहा था कि सदस्यों ने अपने संवैधानिक कर्तव्यों का पालन करते हुए नए कीर्तिमान स्थापित किए।
ये मानसून सत्र का कई अर्थों में ये सत्र ऐतिहासिक रहा है। आप सभी मान्य सदस्यों ने कोरोना महामारी के खतरे के बावजूद अपने संवैधानिक कर्तव्यों को सर्वोपरि रखा और देर रात बैठकर विधायी कार्य किए। आपने पूरे सत्र के दौरान स्वास्थ्य संबंधी सभी प्रोटोकॉल्स का पूरी तरह का पालन किया। इसके लिए मैं आप सभी को साधुवाद देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। इस सत्र में सदन ने कार्य उत्पादक कार्य उत्पादकता के नए कीर्तिमान स्थापित किए। वैश्विक महामारी के दौरान भी इस सत्र में कार्य उत्पादकता 167 एक सौ सड़सठ प्रतिशत रही, जो अन्य सत्रों की तुलना से अधिक है। इस उपलब्धि के लिए आप सभी मान्य सदस्य बधाई के पात्र हैं।
लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने कहा था कि संसदीय इतिहास में ये सत्र कई मायनों में अलग रहा। पहली बार सदस्यों ने राज्यसभा और लोकसभा दोनों सदनों के कक्षों और दीर्घाओं में सदन की कार्यवाही में हिस्सा लिया। बिना किसी अवकाश के 10 बैठकों में निर्धारित सैंतीस घंटों की तुलना में कुल 60 घंटे की कार्यवाही संपन्न हुई। इस दौरान अड़सठ प्रतिशत समय में विधायी कार्य किए गए, जबकि 32 प्रतिशत समय में गैर विधायी कार्य किए गए।
ऐसा पहली बार हुआ है कि माननीय सदस्यों ने संसद के दोनों सदनों, लोकसभा और राज्यसभा के कक्षों और इनकी दीर्घाओं में सदन की कार्रवाई में हिस्सा लिया। जैसा कि आप सब विदित हैं, मानसून सत्र 14 सितंबर 2020 को आरंभ हुआ। इस सत्र के दौरान हमने 10 बैठकें की, जो बिना किसी अवकाश के शनिवार और रविवार को भी आयोजित की गई। इन बैठकों के लिए निर्धारित कुल सैंतीस घंटों की तुलना में कुल 60 घंटे की कार्रवाई संपन्न हुई। इस सत्र में महत्वपूर्ण विधायी और अन्य कार्य का निपटान हुआ। सत्र के दौरान अड़सठ प्रतिशत समय में विधायी कार्य किए गए, शेष बत्तीस प्रतिशत में गैर विधायी कार्य किए गए।
मॉनसून सत्र के दौरान लोकसभा में 16 विधेयक पेश किए गए और कुल मिलाकर 10 बैठकों में 25 विधेयक पारित हुए। सत्र के दौरान 2300 अतारांकित प्रश्नों के उत्तर सभा पटल पर रखे गए। सदस्यों ने शून्यकाल में 370 लोक महत्व के मामले भी उठाए।
वर्तमान सत्र के दौरान 16 सरकारी विधेयक पुनर्स्थापित किए गए। कुल मिलाकर 10 बैठकों में 25 विधेयक पारित हुए। इन सभी विधेयकों पर चर्चा हुई। सदन में दौरान अतारांकित प्रश्न सभा पटल रखने की अनुमति दी गई। तदनुसार मान्य सदस्यों द्वारा पूछे गए 2300 अतारांकित प्रश्नों के उत्तर सभा पटल पर रखे गए। इस सत्र में मान्य सदस्यों ने शून्यकाल में 370 लोकमत के मामले उठाए गए।
लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने कोरोना काल में संसद भवन को संक्रमण मुक्त रखने के लिए उठाए गए कदमों के लिए सभी मंत्रालयों और कार्यालयों का आभार व्यक्त किया। Bureau report, Rajya Sabha TV.
मान्य सदस्यों को।
राज्यसभा के महासचिव देश दीपक वर्मा का कहना है कि हाल ही में संपन्न हुए संसद के मॉनसून सत्र के दौरान मुश्किल चुनौतियों के बावजूद सचिवालय ने शानदार कामकाज किया है। Rajya Sabha TV के साथ खास बातचीत में उन्होंने कहा कि कोविड 19 को ध्यान में रखते हुए सचिवालय ने एक नए सामान्य जीवन के लिए बेहतरीन तरीके से कई समायोजन किए। राज्यसभा के महासचिव ने बताया कि मॉनसून सत्र में भी पिछले तीन सत्रों की तरह ही उत्पादकता बहुत अच्छी रही।
राज्यसभा के महासचिव देश दीपक वर्मा ने Rajya Sabha TV के साथ बातचीत में कहा कि कोरोना महामारी के दौरान बिना किसी अवकाश के दोनों सदनों की कार्यवाही का बारी बारी से संचालन चुनौतीपूर्ण था। उन्होंने बताया कि इस दौरान दोनों सदनों और पूरे संसद भवन परिसर को लगातार सैनिटाइज किया जा रहा था। संसदीय प्रक्रिया से जुड़े दस्तावेजों को संक्रमण मुक्त करने के लिए विशेष इंतजाम किए गए थे।
I would say it was very, very challenging and an experience of lifetime. Nothing of this sort has happened in uh, has been witnessed in the parliament by the parliamentarians, by the secretariat, by the security, by anyone who have been concerned with the parliament. So, totally new experience, very challenging, and I am happy that our officers could put up a show in which things passed off, at least from our perspective, without any interruptions and without any glitches. And thanks to the Honorable Chairman for not only for his guidance, for his kind words and his, uh, his, his leadership, his directions from time to time.
Rajya Sabha के महासचिव देश दीपक वर्मा ने बातचीत के दौरान बताया कि मॉनसून सत्र समेत पिछले कुछ सत्रों के दौरान कामकाज की रिकॉर्ड उत्पादकता जनता के प्रति बढ़ती जवाबदेही को दर्शाता है।
There was a productivity of 100.47% against the total time which was for the for the business was 38 hours and 30 minutes, and we actually worked for 38 hours 43 minutes. So, 3 hours and, and about 30 40 minutes which were lost because of any problem or disruption, that was more than made up for by sitting late and uh, doing extra work, and therefore the productivity was 100.47%. And I am very glad to uh, share it with all of you all that this has been the trend for the last three sessions. The productivity has been very, very high, and if we include this session also, the productivity is around more than 99%.
Rajya Sabha के महासचिव देश दीपक वर्मा ने कहा कि 14 सितंबर से 23 सितंबर तक चले मॉनसून सत्र के दौरान कई तय मानक प्रक्रियाओं का अच्छे से पालन किया गया। संसद भवन परिसर में इस दौरान कोविड 19 से जुड़े हजारों परीक्षण किए गए। कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
आज बस इतना ही, नमस्कार।
Watch India Fights Back.